सिलिगुडी में रामकृष्ण मिशन मामले में दो और आरोपी गिरफतार अब तक आरोपियों की संख्या तेरा हुई बढ़कर सिलिगुडी में रामकृष्ण मिशन जमीन मामले में दो और आरोपियों को गिरफतार किया गया है मंदार मनी से दो और लोगों को गिरफतार किया गया है गिरफतार किये गए आरूपियों की पहचान सक्तिगर निवासी विधान हलदार उम्र 40 वर्ष और सुभासपली निवासी संजय सिकदर उम्र 32 वर्ष के रूप में हुई है रामकृष्ण मिशन जमीन मामले में अब तक 13 लोग गिरफतार हो चुके है उलेखनी है कि 19 मई को भू माफियाओं ने आगने यास्तरव अधारदार हत्यार के बल पर मिशन की जमीन पर कपजा करने का प्रयास किया था घटना के बाद रामकृष्ण मिशन की ओर से भक्तिनगर थाने में लिखित सिकायत दर्ज कराई गई थी सिकायत के आधार पर पुलिस ने जाच करते हुए केजी एफ गैंग के सदस्य समेत 11 आरोपियों को एक एक कर गिरफतार कर लिया था इनमें मुख्य आरोपि प्रदीप रोई और केजी एफ क्याइंग का माश्रमान आलोक दास भी है पुलिस ने घटना की जाच के बाद सोमवार को मंदार मनी से दो और लोगों को गिरफतार किया है गिरफतार लोगों को आज सिलिगडी जलपाइगडी अदालत में पेश किया गया पुलिस सूत्रों के मुतावित आरोपियों का संबंध कुख्यात भू माफिया से है पुलिस पुडे मामले की जाच कर रही है के तपाई G.N.M. अथबा B.C. नर्सिंग गरने सोचनु हो देछ तेसबय चमपासरी सीशा बारे इस्तीत अदान इंस्टिटूट अफ नर्सिंग एंड साइंच मा आउन होज जहां तपाईले तीन बर्षमा जी एनेम र चार बर्षमा 100% प्लेस्मेंट को साथ मा B.C. नर्सिंग गरना सक्नु होने चा W.B.N.C. र W.B.U.H. तवारा मान्यता प्राप्त अदान इंस्टिटूट ले उत्कृिस्ट सुविदा रस्त्रो धरु प्रदान करते चा जस्ती बैंक लोन, इजी इंस्टिल्मेंट, स्कॉलर्शिप इत्या दी टाड़ा बाटा आउनों गुदीचा बने पनी चिंता न लिन होस यहाँ तपाईले हॉस्टिल फेसिलिटीज पनी पाउन सक्नु ने चा अद्मिशन को निमित्त संप्रग गरना होस 8016-235569 सिली गुडी के फूल बाडी स्थित महाराजा अक्रसिन अस्पताल में आपका स्वागत है 80 से अधिक समर्पित दॉक्टरों और कर्मचारियों की एक टीम के नेत्रित्व में 300 से अधिक पेशेवरों की एक नर्सिन टीम द्वारा समर्थित हम प्रत्येक रोगी को निकट रूप से देखभान और व्यक्तिकत ध्यान प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध हैं 120 से अधिक बिस्तरों के साथ हम अपने रोगियों के स्वास को बढ़ावा देने के उद्देश से व्याबक चिकित्सा सेवाएं प्रदान करते हैं महाराजा अग्रसेन होस्पिटल फूलबारी सिली गुडी